Hello friends, repeat study channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम जानेंगे Had to का यूज कि Had to का यूज किस तरीके से करते हैं हम अपने सेंटेंसों में। और दोस्तों मैंने आपको इससे पहले वाले video में बताया था have to और has to का यूज, कि have to और has to का यूज किस तरीके से किया जाता है हमारे सेंटेंसों में। तो दोस्तों अगर आपने उस video को नहीं देखा है तो आप उस video को जाकर देख लीजिए, जिससे कि ये वाला video आपको और भी बेहतर तरीके से समझ में आ सके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं किस तरीके से हम अपने सेंटेंसों में Had to का यूज़ करते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, have to और has to का पास्ट होता है Had to, ये बात आपको याद रखनी दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपके सामने Had to का यूज लिखा है। Had to का यूज़ करते हैं दोस्तों हम टू एम्फेसाइज, किसी भी चीज़ के ऊपर जोर देने के लिए। जब आप किसी भी पास्ट में हुई घटना के ऊपर जोर देते हो तो आप वहाँ पर यूज़ करोगे दोस्तों Had to का। किसका दोस्तों? Had to का। अगर दोस्तों इसकी हिंदी समझे तो इसकी हिंदी निकल के आती है करना पड़ता था, या फिर करना पड़ा, या फिर करना था। ये तीन अर्थ निकल के आते हैं हमारे Had to के हिंदी वाक्यों में। तो दोस्तों हम सबसे पहले जान लेते हैं कि किस तरीके से हम अपने सेंटेंसों को बनाते हैं, क्या रूल होता है और किस तरीके से हम सेंटेंसों को बनाएंगे। तो दोस्तों मैंने आपके सामने कुछ सेंटेंस तो लिखे ही लिखे हैं, उससे पहले दोस्तों हम रूल को समझ लेते हैं कि रूल क्या होता है सेंटेंसों को बनाने का। तो दोस्तों हम सबसे पहले तो सब्जेक्ट को लगाते हैं, उसके बाद दोस्तों Had to को लगाएंगे। चाहे दोस्तों हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, हमें यूज़ करना है Had to का। उसके बाद दोस्तों हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करना है, ये बात आपको याद रखनी दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हैड के साथ तो हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस में, लेकिन दोस्तों Had to के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं, ये बात आपको याद रखनी है। उसके बाद दोस्तों हमें लगाना है ऑब्जेक्ट, उसके बाद ओ डब्ल्यू यानी कि अदर वर्ड। इतनी चीज़ आपको लगानी होती है दोस्तों अपने हिंदी वाक्यों को बनाने के लिए। तो दोस्तों मैंने आपके सामने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं जिनके माध्यम से आप इसे और भी बेहतर तरीके से समझ पाओगे। तो दोस्तों मैंने आपके सामने पहला सेंटेंस लिखा है, उसे लड़ना पड़ता था। तो दोस्तों कब लड़ना पड़ता था? पास्ट में, यानी कि भूतकाल में उसे ये काम करना पड़ता था। तो दोस्तों जब आप पास्ट में हुई घटना के ऊपर जोर देते हो तो आप यूज़ करते हो Had to का। तो दोस्तों हम सबसे पहले तो सब्जेक्ट को लगाएंगे। सब्जेक्ट क्या है हमारा? उसे। तो दोस्तों उसे की मीनिंग लगाएंगे ही, ही माने उसे। और उसका दोस्तों हमें क्या लगाना है? Had to. तो Had to लगा देंगे दोस्तों। उसके बाद क्या लगानी है दोस्तों हमारे लिए? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। ये बात आपको याद रखनी है। तो वर्ब क्या है दोस्तों हमारी? लड़ना पड़ता था। तो लड़ना क्या है दोस्तों हमारी? वर्ब है। तो ही Had to fight. तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बनके तैयार हो गया, ही Had to fight, उसे लड़ना पड़ता था। तो दोस्तों इस तरीके से हम अपने सेंटेंसों में Had to का यूज़ करते हैं। और भी एग्जाम्पल हैं जिनके माध्यम से आपसे और भी बेहतर तरीके से समझ पाओगे। अगला सेंटेंस है दोस्तों हमारा, हमें किताब को पढ़ना पड़ा। यानी कि मैं किताब को पढ़ना नहीं चाहता था, लेकिन मुझे किताब को पढ़ना पड़ा। कब पढ़ना पड़ा? पास्ट में पढ़ना पड़ा। तो दोस्तों हम इस सेंटेंस को बनाएंगे। सबसे पहले तो सब्जेक्ट लगाएंगे, सब्जेक्ट है हमारा बी, और उसके बाद दोस्तों हमें लगानी है Had to, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया था क्योंकि हमारा सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, हमें यूज़ करना है Had to का। तो we Had to. अब उसके बाद दोस्तों क्या लगानी है हमारे लिए? वर्ब लगानी है, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब क्या है दोस्तों हमारी? पढ़ना पड़ा। तो पढ़ने की क्या होती है? रीड।
तो रीड माने पढ़ना पड़ा। अब किसे पढ़ना पड़ा दोस्तों? किताब को। तो we had to read the book. तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बनके तैयार हो गया, we had to read the book, हमें किताब को पढ़ना पड़ा। तो दोस्तों इस वाले सेंटेंस में पास्ट में की गई एक्शन पे जोर दिया जा रहा है कि हमको किताब को पढ़ना पड़ा। तो दोस्तों जब पास्ट में की गई एक्शन के ऊपर जोर दिया जाए तो आप वहां पर यूज करोगे Had to का। ये बात आपको याद रखनी है। अग-, अगला सेंटेंस है दोस्तों हमारा, हमें पढ़ना पड़ता था। तो दोस्तों हमें पढ़ना पड़ता था यानी कि हम पढ़ना नहीं चाहते लेकिन हमको पढ़ना पड़ता था। तो बाकी के अंत में क्या आ रहा है दोस्तों? पढ़ना पड़ता था यानी करना पड़ता था, ये सेंस निकल के आ रहा है दोस्तों। तो हम इस सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट को लगाएं। सब्जेक्ट है हमारा बी, बी माने हमें। उसके बाद दोस्तों हमें कुछ नहीं लगाना, Had to को लगाना है डायरेक्ट। उसके बाद हमें लगानी है वर्ब। वर्ब क्या है दोस्तों? पढ़ना पड़ता था। तो पढ़ना क्या है हमारी वर्ब है, तो हाँ, यहाँ पर हम लगा देंगे रीड। तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बनके तैयार हो गया, we had to read, हमें पढ़ना पड़ता था। अगला सेंटेंस है दोस्तों हमारा, तुमको स्कूल जाना पड़ा, यानी कि तुमको स्कूल जाना पड़ा, यानी कब जाना पड़ा? पास्ट में जाना पड़ा, यानी भूतकाल में आपको स्कूल जाना पड़ा। तो दोस्तों हम इस सेंटेंस सबसे पहले तो सब्जेक्ट को लगाएं। सब्जेक्ट है हमारा तुमको, तो तुमको की मीनिंग लगाएं दोस्तों यू, यू माने तुमको। उसके बाद दोस्तों हमें लगानी है Had to. आपको एक बात याद रखनी है, सब्जेक्ट के बाद हमारे लिए केवल Had to को यूज करना है। उसके बाद दोस्तों हमें लगानी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब क्या है दोस्तों? जाना पड़ा। तो जाने की क्या होती है दोस्तों? गो। अब एक स्थान से दूसरे स्थान को जाने के लिए प्रेपोजिशन टू का यूज करते हैं। अब कहाँ जाना पड़ा? स्कूल। तो स्कूल को लगाए देंगे दोस्तों यहाँ पर हम। तो हमारा ये सेंटेंस बनके तैयार होगा दोस्तों, you had to go to school, तुमको स्कूल जाना पड़ा। तो दोस्तों इस वाले सेंटेंस में पास्ट में की गई एक्शन के ऊपर जोर दिया जा रहा है। तो अगला सेंटेंस है दोस्तों हमारा, राम को नाचना पड़ता था, यानी कि राम को नाचना पड़ता था, यानी कि राम नाचना नहीं चाहता लेकिन उसको नाचना पड़ता था। कब पड़ता था? पास्ट में पड़ता था, यानी नाचने का काम वो करता था, कब करता था? पास्ट में करता था। तो पास्ट में की गई एक्शन के ऊपर जोर दिया जा रहा है यहाँ पर। तो दोस्तों हम यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट को लगाएंगे। सब्जेक्ट है हमारा राम। उसके बाद दोस्तों हमें लगानी होगी Had to, और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या है दोस्तों? नाचना पड़ता था। तो नाचना क्या है हमारी वर्ब। तो नाचने क्या होता है दोस्तों? D A N C E dance. तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बनके तैयार हो गया, Ram had to dance, Ram को नाचना पड़ता था। अगला सेंटेंस है दोस्तों हमारा, विजय को चाय पीनी पड़ती थी, यानी कि चाय पीना उसको पसंद नहीं होगा शायद दोस्तों, लेकिन उसे पास्ट में चाय पीनी पड़ती थी। तो दोस्तों इस वाले सेंटेंस सबसे पहले सब्जेक्ट को लगाएंगे। सब्जेक्ट है हमारा विजय, तो विजय, उसके बाद दोस्तों Had to, और उसके बाद दोस्तों चाय को पीने के लिए कहते हैं टेक। अब क्या पीनी पड़ती थी दोस्तों? चाय। तो take the T E A. तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बनके तैयार हो गया, Vijay had to take the tea, Vijay को चाय पीनी पड़ती थी। तो दोस्तों इस तरीके से हम अपने सेंटेंसों में Had to का यूज़ करते हैं। उम्मीद करता हूं अब आप समझ गए होंगे दोस्तों कि किस तरीके से मैंने अपने सेंटेंसों में Had to का यूज़ किया था।
तो अगर दोस्तों आपने has to और have to का यूज़ नहीं देखा है तो आप उस video को भी देख लीजिए, जिससे कि ये चीज़ आपको और भी बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो आप इस video को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेज दीजिए, मैं उस पर आपको video बनाकर दे दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching video दोस्तों, टेक केयर, कीप प्रैक्टिसिंग।